हेलो फ्रेंड्स इंडिया के फर्स बुलेट ट्रेंड यानी हाइस्पीड रेल का फांडेशन स्टोन 14 सप्टेबर 2017 को रखा गया बुलेट ट्रेंड मुंबई के बांदरा कुरला कॉंपलेक्स से साबरबती टर्मिनेस तक चलेगी इस रूट का डिस्टन्स 508 किलोमेटर है जो हाइस्पीड रेल सिफ दो गंटों में पूरा करेगी यही डिस्टन्स अभी के एक्जिस्टिंग ट्रेंड से साथ गंटों में पूरा होता है वेलकम टू केपी कॉंस्टो आज हम मुंबई आयमेदाबाद हाइस्पीड रेल यानी इंडिया के पहले बुलेट ट्रेंड के कंस्ट्रक्शन के बारे में डिटेल्स में जानेंगे दोस्तों, बुलेट टैन का कंस्ट्रक्शन जपनीजट इंटरनेशनल कॉर्परेशन एजनसी यानिजी का के साथ जॉयन्टली किया जा रहा है इंडिया में इसे ने इन एसरों से य़ळी नाशनल है स्पेश्टल कॉर्पॉरषन लिमेटेड अंडल कर रहे हैं अगर प्रोजेट कोस की बात की जाए तो इंपूर्ट ड्यूटी और इंट्रेस्ट को पकड़कर लगबग एक लाग दस हजर करोड होगी इसमें से 80% यानी 88,000 करोड जापनिस गवर्मेंट दे रही है इतनी बड़ी अमाउंट वो 0.1% रेट आप इंट्रेस्ट के साथ 50 साल के लिए दे रहे है रिमेनिंग 20% अमाउंट महारश्टो और गुज़ात स्टेट गोवर्मेंट पे करेगी बुलेट ट्रेन के लिए 1434 हेक्टर यानी 3500 एकर से ज्यादा की लैंड लगने वाली है लैंड अभी तक पुरी तरह से एकवार नहीं हुई है लैंड एक्विजिशन की लाज्ट डेडलाइन जुन 2019 है कंस्ट्रक्शन के लिए जापनेज इंटरनेशनल कंसल्टन्स निप्वन कोई कंपनी ओरियंटल कंसल्टन्स ग्लोबल कंपनी लिमिटेड ये तीन कंसल्टिंग फर्म्स को आपउइंट किया गया है ट्रेन के रेल्स स्टैंडर्ड साइज गेजेस में बनाए जाएंगे जो 1.435 मीटर होता है ट्रेन का मॉडल E5 सीरीज शिंकैंसन है और इसमें 10 तू 16 कोचेस होंगे इसकी मैक्जिमम स्पीड 350 किलोमेटर पर आर है और ओपरेटिंग स्पीड को 320 किलोमेटर पर आर रखा जाएगा इतनी स्पीड के वज़े से मुंबे टु आहमेरबाद का डिस्टन्स सिर्फ दो गुन्टों में पूरा होगा ट्रेन की पैसेंजर कैपेसिटी 1300 से 1600 के बीच में होगी ट्रेन महाराश्टर में 155 किलोमेटर गुजात में 351 किलोमेटर और दादराय नगर हैवेली इस यूनियन टेरिटेरी में 2 किलोमेटर तक का डिस्टन्स कवर करेगी रेल रूट में 12 स्टेशन दिये गए है जो मुंबई, ठाने, विरार, बोहिसर, वापी, बिली मोरा, सूरत, भरुज, वडोदरा, आनन, नाडिया, एहमदामाद और साबर्मती है मोस्ती रूट इलेवेटेड होगा, बट ठाने टू विरार के बीच का 21 किलोमेटर का डिस्टन्स अंडरगाउंड होगा, जिसमें से 7 किलोमेटर का डिस्टन्स पानी के अंदर से होगा मतलब, 7 किलोमेटर तक बुलेट ट्रेंड समंदर के अंदर से गुजरेगी construction के लिए 750 से जादा soil test किये जाय रहे है contour map के लिए 100 megapixel digital drone camera का use किया गया है जिसकी वरे से survey time बहुत कम हुआ है बांदरा कुरला complex terminal underground structure होगा जिसमें 3 underground floor होगे BKC terminals में 6 platform होगे जो सबसे के नीचे वाले floor में होगे साबरमती terminals का design मातमा गांधी के दांडी यातरा के theme पर रखा गया है इस station आसमाज से चर्खे के design का दिखता है साबरमती terminals में 3 level parking होगी जिसमें 1500 से जादा vehicle parking capacity है इस terminal की cost 225 करोड के आसपस होगी bullet train का टिकेट, airplane ticket से कम रखा गया है अंदाज है कि जो अभी मुंबई से आयमेदबाद train जाती है उसके AC ticket से देड़ गुना जादा ticket रखा जाएगा यानि मुंबई to आयमेदबाद bullet train का ticket 3000 के आसपस होगा 2019 गे मांसुन के बाद साबरमती station से bullet train का construction स्टार्ट होगा bullet train की opening 15 अगर्स 2022 यानि 75th independence day को की जा सकती है दोस्तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो like और comment ज़रूर करे हमारे facebook page को like youtube channel को subscribe और website को ज़रूर विजिट करे thank you so much हुआ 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 है